नमस्कार दोस्तों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागत है। दोस्तों आपको बता दी कि शाथ मार्च के शुबर 11 बजी से जिया दोस्तों यहश्मी से आपकी जूनकाल में बगवान श्री गनेज जी के अशिरबास से चार बड़े महत्पून बदलाओं होने वाले दोस्तों दरशल आपकी जानकाली के लिए बता दे कि यहश्मी बुद्दवार का दिन होगा। और दोस्तों बगवान श्री गनेज जी का यह चमतकर आपकी जूनकाली के लिए बहुत भागेशाली रहने वाली है। जिनमें आपको अचानक शी बड़े शुबलताई मिलने दोस्तों आपको बता दे कि बगवान श्री गनेज रिक शिर्बाद शीयश्मी आपको और इको परकार की खुशकरियों की भी प्राप्ती होने वाली है। यह में आपके अधर के माहल में आपके पारिक जोन में यह था श्मम बड़े बड़े शुधार होने वाले हैं जो कि आपको खुश कर देने वाले होंगे। जिया दोस्तों आपको बता दे कि बगवान श्री गनेज रिक शिर्बाद जिनके भी जीवन काल पर होते हैं। उनके जीवन में कवी भी धंदूलत और शुक्रशम्रती की कमी नहीं रहती। और यह श्मी बगवान श्री गनेज रिक आपको नएने शुप्र समाचारों की भी प्राप्ती होने वाली है। दोस्तों यह कहें तो भगवान श्री गनेज रिक शिर्बाद स्री आपका यह श्मी बहुत ही भागशाली श्रमें वच्टत होंगे। तो दोस्तों यह श्री में वीडियो को बिल्कुल भी मिशना करें और सुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। दोस्तों इनमें आप शबी में पुच्छान करें को जानेंगे कि यह श्मी आपको किने श्रम को लेकर शावद होने होंगे। कौन से कारे आपके लिए भागशाले होंगे। किने श्रम में कारे करने श्रम को लाब की प्राप लिखेगा गुरुजी का और घवागवाण श्री गनेश जी का शीधा शिरवात प्राप करेगा तो दोस्व जरूल लिखेगा और एगर आप चैनल पर भी नए है तो दोस्व चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले शाथी बैल आइकन को प्रेश करके ओल पर स्लेट कर ले तो आप हाशिल करेंगे नई योजनाएं और निवेश की भी शंभाना बन रहे हैं दोस्तों परिवार की लोग का भी भरपुर्श यूग यस में आपके उपर रहेगा इसकी प्राहिए दूसरी व्यक्ति की वज़र से आप परिशानी में आ कि वज़र चेंश मांनेंी होने की इस्तिती भी बन सकती है दोसर्च में विध्यार्तियों का अपनी पढ़ाई से द्यान भटकेगा तदा दोस्तों के शाएद फृणने और फिर मनलोंजन में समय वैर्थ होगा तो दोस्तों इन से आप शावदान रहें और पढ़ाई के परति अपने ध्यान को खेंदरित करने की कोशिश करें इसको पराण दोस्तों यह श्मे आपके लिए जिसमें होगे दोस्तों काफी दिनों के बाद प्रस्तिती आपके मन जिसी बनेगी दोस्तों आपको मिल रहे आर्थिक फायदे की वज़र से आप अपने लक्षियों को यह श्मे प्राप्त करेंगी और दोस्तों यह आपके लिए आशान होगा दोस्तों आपके द्वरा भनाएगी योजना में वास्तोवता का रूप देने के लिए आपको केवalg अकटा की जर्रतों होगी तो दोस्तों इसके अपकी अपग्राईयों किसी एसे शुरूत से धन मिल सकता है जिसके बारे में कभी आपने कलपना भी नहीं की थी दोस्तों आपकी दिड़े एक्चाश शक्ती आपको शही समय पर शही कारे में शफलता दिलाएंगी शाथी दोस्तों यहस में लोगों से विचार का अदान पदान जिसी की गतिविदियों में समय विवातित होगा और दोस्तों मानशक सांती भी यश में आपकी बने रहेगी इसके प्राइन दोस्तों यश में विद्ध्यार्थियों तोधा युवाओं को कॉम्पेटिशन या फिर परिशा में उचित परिणाम हासिल होने से कुछ माय से भी रहेगी कुछ लोग जलन की भावनां से आपको परिशान भी यश में कर सकते हैं दोस्तों यश में आपके बारे में सब गलत भी अफ़वा पहला सकते हैं दोस्तों यश में धहरे और श्रेम बनाकर रखने का आपके लिए श्रम्य होगा इसके प्रांद दूसमें आपके लिए जिसे में होंगे जीवन में धीमी गती से परती देखना आपको अस्वस्त बना रहे सकता है दोस्तों अधिकतर लोगों के प्रती आपकी जो नराजगी बढ़ने के वज़े से किसी भी रिलिसंसीप को ठेक से निमा पाना आपके लिए थोड़ा सा कठीन भी हो सकता है गुस्य को कावियों में रखने से यश में आपकी पिस्तिया जो अनुपोल हो सकती है तो दोस्तों इस पर जो है आप अधिक ध्यान देने की कोशिश करें इसको प्रांद दोतों यश में आपके लिए जिसमें होगे दोस्तों सबसे अच्छी बात या रहेगी कि यश में आप अपनी पूरानी या फिर दकी अनुर्शी मांस्षिक्ता को बदलने के लिए प्रयाश करेंगे दोस्तों बड़े बुजर्गों की शला वो फिर मार्दर्शन का अनुर्शरन करना आपके लिए लाबदायक शावित होगा दोस्तों या शमेद ध्यान अध्यात्म या फिर योगा की तरफ आपका रुजान बढ़ेगा वहीं दोस्तों इसको प्रांद आपके लिए समय होगे आर्थिक मामलों पर गंबिड़ता से विचार करना आपके लिए अवश्यव होगा दोस्तों दोपर बाद जो जो समय होगे अस्त वैस्त व्यातित होगा कुछ पारेवर एक मुद्य परिशान कर सकते हैं दोस्तों आपका अत्म विश्वास यसमी डगमगा सकता है और दोस्तों वेर्थ की उल्जनों में भी आपको फंश रखते हैं तो दोस्तों अपने वानी पर स्रहिम रख कर कारियों को करें ये आपके लिए पैतर होगे इश्वास यसमी आपके लिए जुसे में होगे आपके दिंचरिया के लिए जुसे में होगे दोस्तों आपकी प्रिस्तिती में अचानक शिश्वास रकार्तमक बदला भी दिखेगा जिस मोके का आपको काफी दिनों से इंतजार था दोस्तों वही वह मोका जो है यश में परिशे द्वारा प्राप्त हो सकता है दोस्तों यश में आपके दिक्तर एक्षा यश में पूरी हो सकती है दोस्तों इसको ब्रांद आपके जिए सिम्होंगे राज की कारी किसी की मदद से सबल होंगे विद्याती तता युवाओं को इंटर्वियो क्या फिर परिशा आदी में शबलता भी मिल सकती है इसलिए दोस्तों और अधिक मेहनत करें और विवाश अमारों आदी में जाने का भी अवसर आपको प्राप्त हो सकता है दोस्तों तमाम तरकी गतिडियों में भी यश में आपकी वैस्ता बने रहेगी इसके उपरादी दोस्तों यश में भूमी आदी के क्रिये विक्रिये में कारियों को जो है बहुत अधिक शावधानी पूर्वक करें ये आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों भूश की यश में भागदोर की अधिक्ता रहेगी मशनली का परियोग बहुत अधिक शावधानी पूर्वक करें आलस को अपने उपर यश में हावी नो होने दें ये आपके लिए बैतर होंगे इश्क पराण दोस्तों यश में अपनी छमता से अधिक का रिक्ष लेकर आपके कार्यों को करेंगे ये आपके लिए उच्छित नहीं होगा दोस्तों जिनी जिस्तों में कड़ावट आयु हूई है उनी जिस्तों से यशो में दूरियां बना कर रखें ये आपकरी बैतर होंगे इसको प्रश्तों यशो में अगर आपकी किरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश में और विशाइक ग्यत्विदियां सुचारी रूप से चलती रहेंगी प्रत दोस्तों कारे स्तलफर अपनी जो है अलग पहचान बनाने के चकर में आप अपना इमेज भी बिगाड सकते हैं इसलिए दोस्तों ध्यान रखें श्रहज और विनमर बनकर अपने कारे को अशानशे आप निप्टा सकते हैं दोस्तों सरकारी नुकरियों में इस्तित युवाओं को यश में उत्तम परेडा मिलेगा इसके प्राहँ दोस्तों यश में आपके करियर के लिजी समय होगे दोस्तों काम को पूरा करते श्रमे वक्त का लिहाज यसमिक आपको करना होगा इसके प्राहिज दोस्तों यसमे आपके करियर के लिए जो समय होगे आपके वायुशाय के लिए जो समय होगे तो दोस्तों यह शुमे उस कारवाईब से सम्मधित सकार्तमक परीडाम या फिर सुब समचार आपको मिल सकता है इसकी प्राण दोस्तों यह शुमे आपके केरेल के लिए जी समय होंगे आपके वाईशाय के लिए जी समय होंगे दोस्तों वैपार में किशी परिचित के माध्यम से बड़ा ओडर भी प्रापत हो सकता है और आप जुनूद की तरह काम करेंगे दोस्तों यश में सरकारी कारियों में विजय हाशिल होंगी दोस्तों नोकृкахरी में अपने लक्षणो को पूरा करने का दबाब भी बना रहेगा जिसकी वज़श से ऑवर टाइम भी आपको यश में करना पड़ सकता है इसके उप्राशन यश में आपके लिए जो समय होंगे आपके केरेर के लिए जो समय होंगे दोस्तों याश में ओफिस के उच्छ अधिकारी आपके काम से खुश रहेंगे दोस्तों बोनस के साथ बहतरीन महाल भी याश में मिलने की श्रमाना बन रही है दोस्तों वैपार में भी इस तिदियां आपके पक्ष में रहेंगी नई योजनाय और फिर निवे शमंदी कारियों में अस्यूप लगधियां आपको हासिल होगी इसको प्रावन दोस्तों याश में अगर आपके लव लाइप के लिएकर बास करें दोस्तों पती पतनी की बीच घरूल मुद्दों को लेकर थोड़ा सा काश होनी भी हो सकता है प्रावन दोस्तों आपश में बेट कर विचार बिश्यूप करने से शमस्या का स्माधान भी जल्दी ही मिलेगा इसको प्रावन दोस्तों याश में आपके दोवरा रखे लव परपोजल को नाकारा जा सकता है तो दोस्तों इस बात का भी ध्यान रखें इसके पराद दोस्तों यश में आपके लिए उस्वे होंगे आपके लब लाइप के लिए उस्वे होंगे घर का महौल शुक में बना रहेगा और इसके लिए आपका सोयोग यश में अतिया होशे होगा दोस्तों यश में मसालेदार वयजन का बिल्कुल त्याग करें और शुगर बलड प्रिशर का भी पूरुन ध्यान रखें वयजाम और शेर करना यश में आपके लिए उत्तम उपाय होगा इसके प्राहन दोस्तों यश में आपके स्वास के लिजु से में होंगे दोस्तों यश में अपने स्वास का पूरा ध्यान रखें काम के दिखता के वज़र से तनाव और ठकान भी हावी रह सकता है इसके प्राद दोस्तों याश्र में आपके शहत के लिज़ी स्रीमें होगे दोस्तों आपके गलत दिंचरिया वा फिर खान पान का नकारतमक अशर आपके श्वास पर पड़ सकता है आपको पेट खराब होना या फिर गयाज जैसी परिशानी भी आपको तकलिप दे सकता है इसके प्राद दोस्तों याश्र में आपके श्वास के लिज़ी स्रीमें होगे आपके श्यहत के लिज़ी स्रीमें होगे दोस्तों शाम तक श्वास अतियुत्तम होगा प्रतु दोस्तों यश्र में कोई दुरगटना या फिर हलकी फुलकी चोट लगने की अशंका भी बन रही है दोस्तों यश्र में वहाँ शाधनी पुरवक चलाएं बैतर होगा कि यश्र में वहाँ आप नहीं चलाएं तो आपके लिए अत्ति उत्तम होगा